गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग Kharagpur division south eastern railway का JE C N W departmental question paper solve करेंगे, जो कि 7 जून 2024 को ये एग्जाम कंडक्ट हुआ है। तो ये पूरे ही लेटेस्ट पेपर है। तो चलिए डायरेक्ट क्वेश्चन में चलते हैं, देखते हैं आप लोग के लिए क्या सब क्वेश्चन है। आप लोग भी रेडी हो जाइए। तो जैसे कि हम बार-बार बोलते हैं कि जो भी फ्रेंड्स अपना खुद का टेस्ट लेना चाहते हैं तो हम जैसे ही क्वेश्चन रीड करेंगे आप लोग अपना आंसर ले लीजिए और लास्ट में आप लोग मैच कर सकते हैं आप कितना मार्क्स सिक्योर किए हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 में चलते हैं, देखते हैं। What is the full form of FIBA. ये देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है। Failure indication cum brake application इसका पूर्ण रूप होता है, इसका फुल फॉर्म होता है। तो ऑप्शन देख लीजिए, यहीं पर आप लोग का जो ऑप्शन ए है failure indication and brake application, ये भी सही होगा, लेकिन इसका जो पूर्ण रूप आप लोग का जो लिखा हुआ आता है जो कि failure indication cum brake application होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं एक एलएचबी कोच में दो फीवा पैनल या फीवा डिवाइस दोनों एंड में एक एक करके रहेगा। इसके साथ साथ इसका इंडिकेशन के लिए 4 फीवा इंडिकेटर टोटल रहेगा एक एलएचबी कोच में। तो ये भी बात आप लोग जरूर ध्यान दें। तो जो एलएचबी कोचेस में सेकेंडरी सस्पेंशन में एयर स्प्रिंग यूज किया जाता है वही मॉडल में ही आप लोग का फीवा डिवाइस इंस्टॉल किया जाता है। तो ये बात भी जरूर ध्यान रखा जाए। Dump valve is fitted in which of the following. तो डंप वाल्व जैसे कि एक एलएचबी कोच में 4 नंबर्स 4 के संख्या में डंप वाल्व, शॉर्ट में डीवी लिख दे रहे हैं, डंप वाल्व 4 के संख्या में एक एलएचबी कोच में रहता है। तो ये यहीं पर आप लोग के लिए क्वेश्चन है, dump valve is fitted in which of the following. तो एलएचबी कोच में ही ये फिट होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। How many levelling valves are fitted in an air spring bogie of LHB coach. तो यहीं पर देखिए आप लोग के लिए क्वेश्चन है कि एक एलएचबी कोच में एक एयर स्प्रिंग बोगी में कितना संख्या में लेवलिंग वाल्व रहता है। How many levelling valves are fitted in an air spring bogie of LHB coach. तो एक बोगी में एक बोगी में दो के संख्या में लेवलिंग वाल्व रहेगा। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो आप लोग का एक कोच में पर कोच में चार के संख्या में लेवलिंग वाल्व रहेगा। तो क्वेश्चन ठीक से रीड कीजिए, उसके बाद ही आप लोग आंसर लीजिए। तो जैसे कि इसके साथ साथ आप लोग का जो इंस्टॉलेशन लीवर होता है, ये आप लोग का पर बोगी का, पर बोगी एक बोगी में ये इंस्टॉलेशन लीवर दो, दो के संख्या में रहेगा और डुप्लेक्स चेक वाल्व जो है ये एक के संख्या में रहेगा। उसी हिसाब से आप लोग पर कोच में इंस्टॉलेशन लीवर चार के संख्या में रहेगा और डुप्लेक्स चेक वाल्व दो के संख्या में रहेगा। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ ही रहा है, इसको याद रखिए। 125 litre air tank is in LHB coaches used for which purpose. 125 litre वाला ऑक्सिलरी रिजर्वर टैंक, इसका पर्पोज क्या है, किसमें ये फिट होता है, तो ये रिलेटेड होता है 125 लीटर, ये ब्रेकिंग पर्पोज के लिए यूज होता है। तो इसी हिसाब से आप लोग बाकी भी देख लीजिए थोड़ा डाटा, जैसे कि आप लोग का 150 लीटर जो कि एयर स्प्रिंग के लिए ये यूज होता है, एयर स्प्रिंग। 75 लीटर ये टॉयलेट पर्पज के लिए, 6 लीटर सीआर टैंक ये आप लोग का पार्किंग ब्रेक या हैंड ब्रेक के लिए यूज होता है। 60 लीटर इनबिल्ट एडिशनल रिजर्वर ये एयर स्प्रिंग के साथ इनबिल्ट रहता है। ये आप लोग का एडिशनल इनबिल्ट ऑक्सिलरी रिजर्वर 60 लीटर का यूज होता है। ये भी डाटा आप लोग याद रखिए। At originating station brake power percentage for mail express train should be, तो ओरिजिनेटिंग स्टेशन में मेल एक्सप्रेस के लिए आप लोग का कितना रहेगा, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ये 100% होना चाहिए। और ये अगर एन रूट के लिए क्वेश्चन पूछा है, आउट स्टेशन के लिए क्वेश्चन पूछा है, तो ये हो जाएगा 90%।
What is the pressure of control reservoir in coaching train? तो आप लोग का कोचिंग ट्रेन या गुड्स ट्रेन दोनों में आप लोग का जो कंट्रोल रिजर्वर में जो, जो प्रेशर से ये चार्ज होता है ये होता है फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसका जो साइज रहेगा आप लोग का कोचिंग गुड्स दोनों के लिए है ये छः लीटर का रहेगा। इसका जो साइज होगा या कैपेसिटी कंट्रोल रिजर्वर का छः लीटर का रहेगा और ये पाँच के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से चार्ज होगा। कट ऑफ एंगल का कैन बी फिटेड टू, तो सिंपल सी बात है, कट ऑफ एंगल का बी पी एफ पी दोनों पाइप में ही फिट होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। During brake release air from brake cylinder goes to, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। जब भी ब्रेक रिलीज करेंगे तो ब्रेक सिलेंडर का जो हवा है, एयर है, ये कहाँ जाएगा? ये एटमॉस्फेयर में, वातावरण में चला जाएगा। In air brake coach PEAV and PEASD is connected to branch pipe in, तो यहीं पर एयर ब्रेक कोच के लिए जो पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व और passenger emergency alarm signal device, ये बीपी का ब्रांच पाइप के साथ ही कनेक्ट होता है, बीपी पाइप के साथ ही कनेक्ट होता है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। तो जैसे कि देख लीजिए थोड़ा डायग्राम में, ये मेन बीपी पाइप हो गया, इससे जो ब्रांच बनेगा ये जाएगा आप लोग का पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व को, जो कि यहीं पर मेन बीपी का जो डायमीटर रहता है ये 25 एम एम का। ब्रांच जो होगा आप लोग का मेन पाइप से पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व तक ये हो जाएगा 20 एम एम, और पैसेंजर इमरजेंसी वाल्व से जो ब्रांच होगा जो कि passenger emergency alarm signal device को जाएगा पी ई ए एस डी, ये ब्रांच पाइप जो होगा ये 10 एम एम का होगा। तो ये भी एडिशनल डाटा सब आप लोग याद रखिए। ये आप लोग का आईसीएफ कोच का कॉन्फ़िगरेशन है आप लोग का पीईएबी और पीएसडी के लिए।
How many brake cylinder are used in a LHB type coach. तो एलएचबी टाइप कोच में आप लोग का टोटल ब्रेक सिलेंडर संख्या पूछ रहे हैं जो कि 8 के संख्या में रहता है। तो इसका भी साइज या डायमीटर जो होता है ये 10 इंच का या एम एम में 255 एम एम ये ले सकते हैं। इसका डायमीटर है एलएचबी कोच का ब्रेक सिलेंडर का diameter. Which type of roller bearing is used in LHB coaches? ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। एलएचबी कोच में cartridge taper roller bearing CTRB use होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो आईसीएफ कोच में स्फेरिकल रोलर बियरिंग, यूआईसी और लोकोमोटिव में सीआरबी फिट होता है, सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग। वागन में CTRB, cartridge taper roller bearing. SS2 schedule of LHB coaches is done every days month. तो यहीं पर सब शेड्यूल 2 पूछ रहा है एलएचबी कोच के लिए, तो इसका पीरियोडिसिटी पूछा है ये कितने महीने में होता है। तो ये आप लोग का होता है एस एस टू थर्टी सिक्स मंथ में। तो जैसे कि एस एस वन देख लीजिए, सब शेड्यूल 1 ये 18 मंथ। अगर मंथ में हम लोग चलेंगे महीना के हिसाब से एस एस टू डबल कर दीजिए डायरेक्ट, सिंपल एक, एक याद रखिए, बाकी सब ऑटोमेटिक हो जाएगा। डबल कर दीजिए 36 month S S two, S S three double कर दीजिए 72 month. PEAB and PSD are fitted in which of the following. तो यहीं पर देखिए पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वाल्व और passenger emergency alarm signal device ये कहाँ फिट होता है, तो ये आप लोग का आईसीएफ कोच में फिट होता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। S S one schedule of LHB coaches is done every days month. तो यहीं पर देखिए S S one L H B coach के लिए इसका पीरियोडिसिटी पूछा है, तो ये आप लोग कब इसका एस एस टू का पीरियोडिसिटी होता है, तो इसका जो शेड्यूल होता है ये 18 मंथ में होता है, ऊपर ही रिपीट हुआ है। ऑप्शन बी के साथ चलिए।
Luggage room capacity of L W L R R M, तो यहीं पर पावर कार जनरेटर कार का लगेज रूम का कैपेसिटी पूछ रहे हैं, जो कि 3.9 टन में होता है। और आप लोग का बहुत सारे एग्जाम में देखिए ये 5 टन कैपेसिटी का भी आप लोग का आंसर में रहता है, दोनों ही ठीक है। तो यही कंडीशन में आप लोग 3.9 टन लीजिए luggage room capacity power car generator car L W L R R M का। How many emergency windows provided in AC ICF coach, तो एसी आईसीएफ कोच में 4 के संख्या में इमरजेंसी विंडो, आपातकालीन खिड़कियां 4 के संख्या में। Which of the following is not a passenger coach type, तो यहीं पर देखिए कौन सा पैसेंजर कोच टाइप नहीं है पूछ रहा है। तो यहीं पर ऑप्शन ए में देखिए ये L W A C C N जो है एल एच बी टाइप में वेस्टिबुल, ये ए सी थ्री टायर है, तो ये आप लोग का पैसेंजर कोच है। इसी हिसाब से L W A C C W ये आप लोग का एल एच बी टाइप में ए सी टू टायर कोच है। डब्ल्यू डी एस सी एन ये आप लोग का आई सी एफ टाइप में सेकेंड क्लास स्लीपर कोच है। तो ये तीनों पैसेंजर कोच हो गया। यहीं पर देखिए बी एल सी ए जो है ये आप लोग का कंटेनर टाइप का ये वागन है। तो यहीं पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहीं पर पूछा है तो ये चारों में से कौन सा पैसेंजर कोच टाइप नहीं है, तो ऑप्शन डी के साथ चलिए B L C A. Which of the following is not a wagon type, यहीं पर नॉट ए वागन टाइप पूछा है तो <clears throat> देख लेते हैं। Which of the following is not a wagon type, तो यहीं पर देख लीजिए जो बक्सेन वागन है ये ओपन टाइप का आप लोग का वागन है, ये वागन कैटेगरी में आएगा, वागन क्लास में आएगा। B O B R N जो है ये हुपर वागन है, और बी एल सी ए जो है ये आप लोग का कंटेनर वागन है। तो ये तीनों हो गया वागन टाइप में। लेकिन यहीं पर देखिए आप लोग का L S L R D जो है एल एच बी टाइप में, इसमें सेकंड क्लास सीटिंग भी रहेगा, लगेज रहेगा, गार्ड रूम रहेगा और डिजेबल पर्सन रहेगा। तो ये रिलेटेड टू आप लोग का पैसेंजर कोच के लिए है। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए।
Which of the following is not associated with air brake testing of coach और वागन? तो यहीं पर एयर ब्रेक टेस्ट जो करेंगे कोच और वागन का, तो यहीं पर कौन सा चार ऑप्शन से कौन सा टेस्ट है जो रिलेटेड नहीं है? तो यहीं पर देख लीजिए S W T R single wagon test rig, ये रिलेटेड है वागन टेस्टिंग के लिए। S C T R single car test rig, ये सिंगल आप लोग का कोच का जो टेस्टिंग करेंगे ये भी आप लोग का <clears throat> air brake testing के साथ रिलेटेड है। इसके बाद जो आर टी आर है रैक टेस्ट रिग, ये पूरे रैक का हम लोग एयर ब्रेक टेस्टिंग करते हैं, तो ये भी आप लोग का रिलेटेड है। लेकिन यू एस टी जो है अल्ट्रासोनिक टेस्ट, इसके माध्यम से हम लोग एक्सेल का इंटरनल क्रैक चेक करते हैं, तो ये आप लोग का एयर ब्रेक टेस्टिंग के साथ रिलेटेड नहीं है, इसके साथ संपर्कित नहीं है। तो यहीं पर सही आंसर आप लोग का हो जाएगा यू एस टी हो जाएगा अल्ट्रासोनिक टेस्ट, जो कि एयर ब्रेक टेस्टिंग के साथ ये संबंधित नहीं है। Which of the following is true for empty load box of wagon? तो यहीं पर देखिए जो लोड एम्प्टी आप लोग का बॉक्स हैंडल जो रहता है इसका पोजीशन के बारे में क्वेश्चन है, तो इसका सही आप लोग आंसर देखेंगे तो ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन बी के साथ चलिए। ये ब्लैक जो होगा ये लोडेड कंडीशन को दर्शाएगा। अगर लोड एम्प्टी हैंडल को, अ, ब्लैक में रख देंगे तो ये लोड कंडीशन है दर्शाएगा, येलो में रखेंगे तो ये एम्प्टी कंडीशन को इंडिकेट्स करेगा। Caisson bogie is not use in which of the following stock? तो यहीं पर देखिए कौन सा स्टॉक में आप लोग का कैसनफ बोगी यूज नहीं होता है। तो यहीं पर बी सी एन ये आप लोग का कवर्ड वागन है, इसमें यूज होता है। बक्सन ये ओपन वागन है, इसमें यूज होता है। बक्सन एच एल ये भी आप लोग का इसमें भी कैसनफ बोगी यूज होता है। लेकिन जो बी वी जेड आई है जो कि eight wheeler I C F bogie brake van है, तो इसमें आप लोग का कैसनफ बोगी लगेगा नहीं, इसमें आई सी एफ बोगी फिट होता है। तो यहीं पर ऑप्शन जो आप लोग का सी है ये क्या है, ये आप लोग का कैसनफ बोगी इसमें आप लोग का लगेगा नहीं, ऑप्शन सी के साथ चलिए।
Which of the following is not a Casenave bogie version? तो कैसनव बोगी वर्सन का जैसे कि 22 W, W M, N L, N L B, ये सब आप लोग का एन एल सी, ये सब आप लोग का केसनव बोगी का वर्सन है। 22 W, 22 W M, 22 N L, 22 N L B, 22 N L C, ये सब जो है आप लोग का केसनव बोगी का वर्सन है। लेकिन यहीं पर देखिए आप लोग का जो 22 डब्ल्यू एक्स है ये कोई भी केसनव बोगी का किसी टाइप का वर्सन नहीं है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। Master valve is fitted in which of the following rolling stock? तो कौन सा रोलिंग स्टॉक में मास्टर वाल्व फिट होता है? तो जैसे कि आप लोग जानते हैं B T P N wagon, bogie tank petroleum pneumatic जो वागन रहता है जिसमें कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट होता है, तो इसमें आप लोग का मास्टर वाल्व फिट होता है, जिसका कि आप लोग का एग्जाम में इसका डायमीटर आता है 100 M M, diameter of master valve of B T P N wagon. Automatic twist lock is associated with which of the following rolling stock? तो जो ए टी एल होता है ऑटोमेटिक ट्विस्ट लॉक, ये आप लोग का जो तीन ऑप्शन दिया गया है किसके साथ ये संबंधित है, तो ये रिलेटेड है। तो यहीं पर देख लीजिए बी बी जेड आई जो है ये आप लोग का 8 व्हीलर ये ब्रेक वैन है, तो इसके साथ ये इसका रिलेटेड नहीं है। B B Z C four wheeler ये ब्रेक वैन है, इसके साथ भी आप लोग का रिलेटेड नहीं है। तो यहीं पर ऑप्शन देख लीजिए, जो ऑप्शन सी है बी एल सी है, जो कि कंटेनर टाइप का आप लोग का एक वागन इसमें <clears throat> ट्रांसपोर्ट होता है, B L C bogie low platform height container. तो इसमें आप लोग का ए टी एल यूज होता है। तो ए टी एल जो यूज होता है ये 8 के संख्या में बी एल सी वागन में ए टी एल यूज होता है, 8 नंबर्स। तो लॉक करने के लिए, लॉकिंग करने के लिए इसमें 600 के जी फोर्स चाहिए। इसी हिसाब से इसको अनलॉक करने के लिए या लिफ्ट करने के लिए 1000 के जी फोर्स चाहिए। तो ये डाटा भी आप लोग जानते ही जानते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है।
What is the LSD fitted in B O B R N? तो B O B R N जो हुपर टाइप का वागन है, इसमें जो एल एस डी फिट होता है ये क्या है? तो यह इनडायरेक्टली आप लोग को इसका फुल फॉर्म पूर्ण रूप पूछा है। जो एल एस डी का यहीं पर full form load sensing device हो जाएगा। तो ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, load sensing device, option B के साथ चलिए। How many side frames are fitted in one caisson bogie? तो एक केसना बोगी में दो के संख्या में दोनों बाजू दो साइड फ्रेम रहेगा और टोटल वागन में चार के संख्या में, टोटल अगर वागन का बात बोलेंगे फोर नंबर्स साइड फ्रेम हो जाएगा। इसको भी आप लोग याद रखिए। In air brake system during sensitivity test brake should apply when the rate of drop of air pressure in BP is. तो सेंसिटिविटी टेस्ट जब करेंगे तो बीपी प्रेशर ड्रॉप करेंगे, कितना ड्रॉप करेंगे? 0.6 kg per centimetre square in 6 second. Option D के साथ चलिए, बीपी प्रेशर 0.6 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर 6 सेकेंड के लिए ड्रॉप करेंगे, इसमें आप लोग का ब्रेक लग जाना चाहिए। यही होता है सेंसिटिविटी टेस्ट। इसी हिसाब से इनसेंसिटिविटी टेस्ट जो होता है, बीपी प्रेशर ड्रॉप करना है 0.3 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर इन 60 सेकेंड। 0.3 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर बीपी प्रेशर ड्रॉप कीजिए 60 सेकेंड के लिए, तो इसमें ब्रेक शुड नॉट अप्लाई। और यही होता है इनसेंसिटिविटी टेस्ट होता है। How many snubber springs are fitted in one caisson bogie? तो केसनप बोगी इसमें स्नोबर स्प्रिंग ये फिट होता है, आप लोग का एक बोगी के लिए पूछा है, तो दोनों साइड में दो दो करके चार के संख्या में ये आप लोग का पर बोगी पर वागन में डबल कर दीजिए, फोर प्लस फोर कर दीजिए, ये एट नंबर्स हो जाएगा। तो जैसे कि इसका भी आप लोग का फ्री हाइट आता है, तो 22 एच एस बोगी के लिए 293 एम एम ये स्नोबर स्प्रिंग का हाइट है। इसी हिसाब से नॉर्मल आप लोग का अदर टाइप का बोगी के लिए एक्सेप्ट 22 एच एस इसमें इसका स्प्रिंग का हाइट जो हो जाएगा 294 एम एम, ये भी एग्जाम में आ ही रहा है, इसको याद रखिए। During brake application air flows from dash to dash. तो जब भी आप लोग बीपी ड्रॉप करेंगे, ब्रेक एप्लीकेशन करेंगे, तो ऑक्सिलरी रिजर्वर एयर का प्रेशर जो है ये ब्रेक सिलेंडर को जाएगा। ये भी आप लोग का रिपीटेड क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोग का option A. In twin pipe air brake system which of the following is true. तो twin pipe air brake system में क्या सत्य है, यहीं पर जो स्टेटमेंट दिया है तीन स्टेटमेंट देख लेते हैं। तो यहीं पर देखिए जो सही स्टेटमेंट हो जाएगा, यहीं पर ऑप्शन देखिए, ऑप्शन सी में A P and B P charge with six K G per centimetre square and five K G per centimetre square respectively. तो यहीं पर आप लोग का twin pipe air brake system में एपी चार्ज होता है छः के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से और बीपी चार्ज होता है पाँच के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से। तो ये स्टेटमेंट एकदम सही है, ऑप्शन सी के साथ चलिए। What is the condemning wheel diameter in CASNUB 22 NLB version. तो कंडेमनिंग व्हील डायमीटर पूछा है कैसनब 22 एनएलबी वर्सन के लिए, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग ऑप्शन बी के साथ चलिए नौ सौ छः एम एम, और इसका नया कंडीशन में एक हज़ार एम एम। ये डाटा भी आप लोग याद रखिए। How many cut off angle cocks are provided in a wagon in twin pipe air brake system. अगर कोई वागन है, इसमें twin pipe air brake system है, तो इसमें बीपी दो बीपी के लिए दो कट ऑफ एंगल कक, दो एफपी के लिए दो कट ऑफ एंगल कक, ऐसे करके चार के संख्या में cut off angle cock twin pipe वाला एयर ब्रेक सिस्टम होगा वागन, वागन के लिए, इसमें यूज होगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Instruction for inspection and maintenance of BOBR wagon is provided in which of the following technical pamphlet. तो BOBR and wagon के लिए जो इंस्पेक्शन करेंगे और मेंटेनेंस करेंगे, इसके लिए आरडीएसओ टेक्निकल पैम्पलेट क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आप लोग का जी सेवेंटी थ्री हो जाएगा, ऑप्शन ए के साथ चलिए।
और जैसे कि जी नाइन्टी सेवन है, ये आप लोग का R D S O technical pamphlet है, जो कि air brake system for freight stock, freight stock का एयर ब्रेक सिस्टम है, air brake system of freight stock या गुड स्टॉक, ये होता है air brake system of freight stock G ninety seven. How many doors are provided in a B R N wagon? तो जैसे कि आप लोग जानते हैं B R N wagon flat wagon है, और फ्लैट वागन में कोई आप लोग का डोर रहता नहीं है, तो इसीलिए ऑप्शन डी के साथ चलिए, नील हो जाएगा। Instruction for inspection and maintenance of air brake system of freight stock is provided in which of the following technical pamphlet. तो ये ऊपर ही डिस्कस हुआ था। तो ये आप लोग का जो R D S A technical pamphlet होगा इंस्पेक्शन एंड मेंटेनेंस के लिए आप लोग का फ्राइट स्टॉक जो कि एयर ब्रेक सिस्टम के आप लोग का <coughs> रिलेटेड में होगा, तो ये हो जाएगा air brake system of freight stock G ninety seven, option A के साथ चलिए। उसी हिसाब से जो जी आप लोग का <clears throat> 81 देख लीजिए, यहीं पर जो जी एटी वन है ये क्या हो जाएगा, ये inspection and maintenance of C T R B हो जाएगा, C T R B fitted in caisson bogie. Caisson bogie में जो C T R B fit हुआ है इसी का ही ये आप लोग का इंस्पेक्शन मेंटेनेंस इसमें <clears throat> शामिल है, G eighty one R D S O technical pamphlet. Sharp flange is a defect associated with which of the following. तो शार्प फ्लेंज यहीं पर देखिए, जो शार्प फ्लेंज है ये व्हील का एक डिफेक्ट है, ये आप लोग का संबंधित है व्हील के साथ, ऑप्शन डी के साथ चलिए। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं sharp flange, deep flange, thin flange, hollow tyre, thin tyre, flat faces, less root radius, ये सब जो है ये आप लोग का व्हील डिफेक्ट्स है।
तो इसके लिए टायर डिफेक्ट गेज यूज होता है। इसके माध्यम से ही हम लोग डेली जो आप लोग का रूटीन चेकिंग होता है, आप लोग का मेंटेनेंस होता है वॉशिंग लाइन में, व्हील का प्रोफाइल को आप लोग को चेक करना पड़ता है। IOP is, IOP is a defect associated with which of the following. तो आईओपी का फुल फॉर्म यहीं पर इन ऑपरेटिव पिस्टन होता है, ये होता है इन ऑपरेटिव पिस्टन, तो जिसमें कि आप लोग का पिस्टन काम नहीं करता है ब्रेक सिलेंडर का, तो ये इन ऑपरेटिव जो पिस्टन होता है आईओपी, ये defect associated with which of the following. तो ये ब्रेक सिलेंडर का ही एक आप लोग का प्रॉब्लम है, ये इसी के साथ ही संबंधित है ब्रेक सिलेंडर के साथ। तो 37 का ये चलिए बी के साथ चलिए। Hot box is defect associated with which of the following. तो यहाँ पर जो हॉट एक्सेल बॉक्स आप लोग का है, ये आप लोग का एक्सेल बॉक्स बियरिंग के साथ ये रिलेटेड है। तो यहीं पर आप लोग का ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो जैसे कि hot axle box temperature axle box bearing के लिए ये कोचिंग का केस में 80 डिग्री सेंटीग्रेड, और वागन या फ्राइट का केस में 90 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये दोनों डाटा आप लोग याद रखिए। What is IRCA? तो आईआरसीए का यहीं पर पूर्ण रूप पूछा है, फुल फॉर्म पूछा है, जो कि इंडियन रेलवे कॉन्फ्रेंस एसोसिएशन होता है। तो यहीं पर आप लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन ए के साथ चलिए। <clears throat> नेक्स्ट चलते हैं, IRCA part 4 is associated with which of the following. तो आईआरसीए का जो आप लोग का पार्ट 4 है ये कोचिंग स्टॉक के साथ रिलेटेड है। अगर आईआरसीए पार्ट 3 अगर पूछा होता तो ये वागन स्टॉक के साथ ये संबंधित होता।
Which of the following is a tank wagon? तो यहीं देखिए तीन ऑप्शन में कौन सा टैंक वागन है, तो यहीं ऊपर में ही बी टी पी एन जो है bogie tank petroleum pneumatic wagon B T P N, इसमें पेट्रोलियम प्रोडक्ट ट्रांस, आप लोग का ट्रांसपोर्ट होता है। तो ये टैंक वागन है B T P N, option A के साथ चलिए। बाकी जो बी वी जेड आई है ये आप लोग का ब्रेक वैन है, एट व्हीलर जिसमें कि आईसेप ट्रॉली लगा हुआ रहता है। बॉय, बॉय आप लोग का एक ओपन वागन है। Anti creep mechanism is associated with which of the following? तो यहीं पर जो एंटी क्रीप मैकेनिज्म है, एंटी क्रीप मैकेनिज्म ये किसके साथ संबंधित है, किस, किसके साथ एसोसिएटेड है? तो ये सीबीसी के साथ एसोसिएटेड है, सेंटर बफर कपलर के साथ। तो यहीं पर जो एंटी क्रीप सिस्टम होता है ये सीबीसी को अनकपलिंग होने से ये प्रिवेंट्स करता है, रोकता है। ये भी आप लोग <clears throat> इसके बारे में थोड़ा बहुत आप लोग जानते ही हैं। Which of the following is the coach code for AC three tier economy classes? तो AC three L H B AC three tier economy classes के लिए जो कोड होता है ये L W A C C N E होता है, ऑप्शन बी के साथ चलिए, जिसका कि आप लोग का जो कैपेसिटी होता है, बर्थ कैपेसिटी, ये 83 नंबर्स होता है। Slackless drawbar is associated with which of the following rolling stock? So यहीं पर देखिए आप लोग का एक प्रकार का कपलिंग है स्लैकलेस ड्रॉबर, तो ये बी एल सी वैगन के साथ रिलेटेड है। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं टाइप्स ऑफ कपलर में CBC coupler, screw coupler, Saku coupler, slackless drawbar, ये भी एक कपलर हो गया, ट्रांजिशन कपलर। इसके बाद आप लोग का वंदे भारत में जैसे कि आप लोग का semi permanent डेलनर कपलर, डेलनर कंपनी का कपलर है। तो ये सब आप लोग का जो अलग-अलग प्रकार का कपलर है। तो बीएलसी वागन में, बीएलसी वागन में सीबीसी कपलिंग भी रहेगा प्लस स्लैकलेस ड्रॉबार भी रहेगा। जैसे कि एक यूनिट में बीएलसी एक यूनिट में पाँच के संख्या में वागन रहेंगे, दोनों एंड में ए कार बीएलसी ए कार रहेगा और बीच में आप लोग का तीन के संख्या में बीएलसी बी का रहेगा और दोनों एंड में ये सीबीसी फिट होता है और बीच में आप लोग का स्लैकलेस ड्रॉबार रहता है। ये भी आप लोग को बहुत सारा वीडियो में बताया गया है slackless drawbar. What is the following is a covered wagon. यहीं पर देखिए कवर्ड वागन कौन सा है, तो यहीं पर सिंपल सा कवर्ड वागन जो है बी सी एन ए है, बी सी एन ए। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं बी सी एन, ये भी आप लोग नॉलेज में रखिए। बी सी एन, बी सी एन जो आप लोग का वागन है ये कवर्ड टाइप का वागन है। जैसे कि रेगुलर बेसिस पर जो सीमेंट प्रोडक्ट है इसमें <clears throat> ट्रांसपोर्ट किया जाता है। बी सी एन ये होता है आप लोग का रिवेटेड, इसमें रिवेटेड जॉइंट रहता है। और बी सी एन ए जो है ये वेल्डेड जॉइंट रहेगा, वेल्डिंग रहेगा, वेल्डेड जॉइंट। ये भी आप लोग ध्यान में रखें। What is BPC? BPC का पूर्ण रूप पूछा है, ब्रेक पावर सर्टिफिकेट। तो जब भी आप लोग का वॉशिंग लाइन में या आप लोग का मेंटेनेंस डिपो में <clears throat> कोचिंग स्टॉक हो, वागन स्टॉक हो, रेक फिट होने के बाद बीपीसी जारी किया जाता है, ये अथॉरिटी होता है। तो ये आप लोग का जो बीपीसी ब्रेक पावर सर्टिफिकेट ये तीन कॉपी में बनाया जाता है, तीन कॉपी, जिसमें ट्रेन मैनेजर, लोको पायलट और एसएससी जेई का एक कॉपी रहता है। तीनों का साइन होता है, जॉइंट साइन होगा। तो ये आप लोग का जो आज का डेट में ऑनलाइन बीपीसी कोचिंग स्टॉक के लिए सीएमएम में निकाला जा रहा है कोचिंग मेंटेनेंस मैनेजमेंट सिस्टम, और फ्राइड स्टॉक के लिए एफएमएम में निकाला जा रहा है फ्राइट मैनेजमेंट मेंटेनेंस सिस्टम में। ये भी आप लोग याद रखिए। What is full form of ODC? तो एक एसएमडी रहता है, स्टैंडर्ड मूविंग डायमेंशन एसएमडी, और एक रहता है ODC, over dimensional consignment, over dimensional consignment. तो ऑप्शन देख लीजिए कहाँ पर है, तो आप लोग ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं इसका क्लासेस जो होता है A class, B class, C class. A class इसका जो आप लोग का स्पीड रेस्ट्रिक्शन होता है ये सेक्शनल स्पीड होता है, जो सेक्शन का स्पीड होगा वही इसका मैक्सिमम स्पीड होगा। बी क्लास 40 के एम पी एच और सी क्लास 25 के एम पी एच, ये स्पीड रेस्ट्रिक्शन है। Which of the following is not a type of ODC? तो जैसे कि यहीं पर डिस्कस हुआ, ए क्लास ओडीसी रहता है, बी क्लास ओडीसी रहता है, सी क्लास ओडीसी, लेकिन जेड क्लास टाइप का कोई भी ओडीसी नहीं रहता है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। What do you mean by CC rake? तो सीसी रैक का फुल फॉर्म यहीं पर पूछा है, क्लोज सर्किट रैक, ये हो जाएगा आप लोग का क्लोज सर्किट रैक। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। तो जैसे कि क्लोज सर्किट रैक आप लोग का इसमें जो बीपीसी का कलर ये भी एग्जाम में आता है, येलो रहता है। तो आजकल आज के डेट में तो ऑनलाइन एफएमएम में बीपीसी जनरेट किया जा रहा है, इसीलिए हर कोई प्रकार का एग्जामिनेशन का जो भी बीपीसी निकलता है ये वाइट कलर हो जाता है। ये भी आप लोग बहुत सारा वीडियो में बताया गया है। What is the integrated portion of the axle? तो एक्सेल का इंटीग्रेटेड पर्सन एकीकृत हिस्सा क्या है, ये जर्नल हो जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए, रिपीटेड क्वेश्चन है। In which year was railway started in India? तो रेलवे सेवा ट्रेन का सर्विस आप लोग का इंडिया में कब स्टार्ट हुआ है? तो अठारह सौ तिरपन में ये स्टार्ट हुआ है। ऑप्शन बी के साथ चलिए, जैसे कि आप लोग जानते हैं 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को पहले बार train service, railway service start हुआ था इंडिया में, जो कि बोरी बंदर से आज का डेट में मुंबई या बॉम्बे जो है, बॉम्बे से थाने तक, बोरी बंदर से थाने तक, मुंबई से थाने तक, ये आप लोग का 34 किलोमीटर का सफ़र था। तो ये भी बहुत सारा वीडियो में इसके बारे में बताया गया है। Which railway zone is called blue chip, तो यहीं पर कौन सा जोन को ब्लू चिप कहा जाता है? तो यहीं पर ब्लू चिप का यही मीनिंग है कि आप लोग का कौन सा जो जोन है ये इंडियन रेलवे के लिए रेवेन्यू जनरेट करता है, जो कि अलग जोन से ज़्यादा रेवेन्यू प्रोवाइड करता है। तो ये आप लोग का जो जोन हो जाएगा साउथ ईस्टर्न रेलवे हो जाएगा, ऑप्शन सी के साथ चलिए। जैसे कि साउथ ईस्टर्न रेलवे में आप लोग का ट्रांसपोर्ट जो होता है, जैसे कि steel product, iron ore, manganese ore, bauxite, limestone, ये सब आप लोग का खनिज ये ट्रांसपोर्ट होता है। तो ये आप लोग जानते ही जानते हैं। तो ये एक आप लोग का जो इंडियन रेलवे को रेवेन्यू प्रोवाइड करता है बहुत मात्रा में, तो ये आप लोग का ब्लू चिप हो जाएगा। ये zone south eastern railway, option C के साथ चलिए। यहीं पर देखिए एक तो सिंपल मैथ दिया हुआ है, तो इसको ऐड कर दीजिए। टोटल ऐड होने के बाद आप लोग माइनस कर दीजिए। माइनस करने से रिजल्ट कितना आएगा, तो ये इसका वैल्यू जो हो जाएगा ये आप लोग का डबल सिक्स एट जीरो हो जाएगा। एक तो सिंपल मैथ है, हर कोई कर पाएंगे। In which state is Konark temple located, तो ये देखिए आप लोग का कोणार्क टेम्पल, कोणार्क मंदिर जो कि सूर्य मंदिर, सूर्य देवता का पूजा किया जाता है, ये उड़ीसा, उड़ीसा में है, इसीलिए ऑप्शन देखिए आप लोग का नॉन ऑफ these हो जाएगा। इसका सही आंसर उड़ीसा, जो कि भुवनेश्वर और पुरी के बीच में ये लोकेशन है इसका, भुवनेश्वर और पुरी यही वे में ही मिलता है।
On which day is Martyrs Day celebrated? शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये आप लोग का सही आंसर है थर्टी जनवरी, ऑप्शन ए के साथ चलिए। शहीद दिवस जनवरी तीस, ऑप्शन ए के साथ चलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, जो खड़गपुर डिवीजन का JE C and W departmental question paper जो कि लेटेस्ट पेपर है, छः आप लोग का सात कल ही का पेपर है, सात जून 2024 का ये पेपर है, लेटेस्ट पेपर है। तो इसका बाकी जो क्वेश्चन है सेकंड पार्ट में सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि हर बार बोलते हैं, आप लोग बढ़िया से वीडियो वॉच कीजिए, जोरदार प्रैक्टिस कीजिए, डेली प्रैक्टिस कीजिए, तब जाके आप लोग का डिपार्टमेंटल एग्जाम में आप लोग को सक्सेस मिलेगा। तो इसका सेकंड पार्ट लेके जल्द ही आप, आप लोग के सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए बढ़िया से प्रिपरेशन कीजिए। और कहीं पर भी आप लोग का कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। कोई भी क्वेश्चन का अगर आंसर गलत है तो इसके बारे में भी ज़रूर आप लोग बताइए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय जगन्नाथ दोस्तों।